नमस्कार, मैं हूं नव्या। आज हम बात करने जा रहे हैं विश्व प्रसिद्ध khajuraho temple की। kamasutra की तरह ही khajuraho के मंदिर भी विश्व प्रसिद्ध हैं, क्योंकि इनकी बाहरी दीवारों में लगे अनेक मनोरम और मोहक मूर्ति शिल्प काम क्रिया के विभिन्न आसनों को दर्शाते हैं। kamasutra में एक वैज्ञानिक की दृष्टि से काम भावना और काम कला का अध्ययन और विश्लेषण किया गया तो उसकी मूल भावनाओं का khajuraho में चित्रण किया गया। khajuraho madhya pradesh राज्य में स्थित प्रमुख शहर है, जो अपने प्राचीन एवं मध्यकालीन मंदिरों के लिए जाना जाता है। khajuraho मंदिर की आश्चर्यजनक वास्तुकला और कामुक मूर्तियां पर्यटकों का ध्यान अपनी ओर खींचती हैं। khajuraho madhya pradesh के छतरपुर जिले का एक प्रमुख शहर है, जो काफी समय से प्राचीन एवं शानदार मंदिरों के लिए पूरे विश्व में चर्चित है। khajuraho मंदिर की बेहतरीन एवं आश्चर्यजनक मूर्तियां पर्यटकों को अपनी तरफ खींचती हैं। khajuraho मंदिर को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। इन मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों ने 900 ई से 1130 ई के बीच करवाया था। ये चंदेल शासकों का स्वर्ण काल था। ऐसा माना जाता है कि प्रत्येक चंद चंदेल शासक ने अपने जीवन काल में कम से कम एक मंदिर का निर्माण किया, इसलिए सभी khajuraho मंदिरों का निर्माण किसी एक चंदेल शासक द्वारा नहीं किया गया, बल्कि मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों की परंपरा थी और चंदेल वंश के लगभग सभी शासकों द्वारा इसका पालन किया जाता था। khajuraho में स्थित अनोखे आकार में बनाए हुए सभी मंदिर भारत देश के लिए किसी तोहफे से कम नहीं। यहाँ के सभी मंदिरों को भारतीय कला एवं खूबसूरत पत्थरों से नवाजा गया है। khajuraho के मंदिरों की कलाकारी देखकर कोई भी उसे बनाने वाले की तारीफ करना चाहेगा। khajuraho के चंदेल राजाओं द्वारा बनाई गई हर एक मंदिरों में इतनी अच्छी कलाकारी की गई है कि जिसे देख ऐसा लगता है मानो मूर्ति खुद ही बोल उठेगी। khajuraho की मूर्तियों से जुड़ी ऐसी बहुत सी बातें भी हैं जिनको जानकर आपकी उत्सुकता और भी बढ़ जाएगी। आखिर इस khajuraho में ऐसा क्या खास है? जानिए khajuraho के मंदिरों के बारे में कुछ खास बातें जिन्हें आप शायद नहीं जानते हैं। khajuraho शहर का नाम khajuraho इसलिए रखा गया क्योंकि ये शहर प्राचीन समय में खूजर के पेड़ों से घिरा हुआ था। उस समय में शहर को खुजरपुरा नाम से जाना जाता था, जो बाद में khajuraho नाम से जाना जाने लगा। बालोई पत्थरों से बना है ये मंदिर। khajuraho के अधिकतर मंदिरों को बादामी, गुलाबी और पीले रंगों के बालोई पत्थर से आकार दिया गया, जो देखने में बहुत ही सुंदर और अपनी ओर आकर्षित करते हैं। मंदिर अपनी कामुक नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन ये पूरी कलाकृति का केवल 10% है। लगभग 90% उत्कीर्ण राजा चंदेल राजवंश के दौरान लोगों की दैनिक जीवन शैली को प्रदर्शित करते हैं। ये मंदिर बलुआ पत्थर से बने हैं और नींव में कहीं छिपा हुआ ग्रेनाइट पत्थर है। इस निर्माण के बारे में एक दिलचस्प तथ्य यह है कि इसे सिर्फ एक राजा से नहीं बल्कि कई राजाओं ने बनवाया था।
हाँ, इसे चंदेल राजवंश के दौरान बनवाया गया और अगर स्थानीय रिपोर्टर पर विश्वास किया जाए तो एक ही राजवंश के अलग अलग राजाओं ने समय समय पर इसका निर्माण किया। नक्काशियों और नक्काशियां सिर्फ एक विचारधारा को ही नहीं बल्कि जैन धर्म और हिंदू धर्म को भी समर्पित हैं। पहले यहाँ पिचासी मंदिर थे, लेकिन अब 20 से 22 के आसपास ही बचे हैं। khajuraho के मंदिरों के निर्माण के पीछे एक बेहद रोचक कथा है। कहा जाता है कि हेमवती एक ब्राह्मण पुजारी की बेटी थी। एक बार जब जंगल के तालाब में नहा रही थी तो चंद्रदेव यानी कि चंद्रमा उस पर मोहित हो गए और दोनों का एक बेटा हुआ। khajurahoMandir madhya pradesh हेमवती के अपने बेटे का नाम चंद्रवर्मन रखा। इसी चंद्रवर्मन के बाद में ही चंदेल वंश की स्थापना की। चंद्रवर्मन का लालन पालन उसकी मां ने जंगल में किया। राजा बनने के बाद उसने मां का सपना पूरा करने की ठानी। उसकी मां चाहती थी कि मनुष्य की तमाम मुद्राओं को पत्थर पर उकेरा जाए। इस तरह चंद्रवर्मन की मां हेमवती की इच्छा स्वरूप इन खूबसूरत मंदिरों का निर्माण हुआ। khajuraho के ये मंदिर पूरी दुनिया के लिए एक धरोहर है।